Hello friends, my name is Sudhir, let's start today's session. देखिए, हम लोग Environment Ecology पढ़ रहे थे। लास्ट वाली क्लास में हमने ट्रेंड एनालिसिस किया और पाए तकरीबन वन फिफ्थ क्वेश्चन जो है वो Environment Ecology से आ रहा है। तकरीबन बीस क्वेश्चन सौ में से इसी अकेले पोर्शन से आ रहा है। इस सब्जेक्ट के साथ साथ मैं पढ़ाने वाला हूँ आपको एग्रीकल्चर वाला भी पोर्शन। एग्रो को भी अगर जोड़ लें तो तकरीबन वन फोर्थ क्वेश्चन यानी तकरीबन पच्चीस परसेंट क्वेश्चन इस अकेले पोर्शन से। बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, किसी भी सूरत में आप इग्नोर नहीं कर सकते, हल्के में नहीं ले सकते। बहुत डिटेल से समझने वाले हैं इस पूरे सब्जेक्ट को। कोशिश करूंगा जितने सिंपलेस्ट वे में हो सके मैं आपको समझ, कोई चीज़ समझ में नहीं आती कमेंट सेक्शन में बताइए। ओके, आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन। डेफिनेशन पढ़ाने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा कि हम इस पूरे सब्जेक्ट में क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं। ठीक है, एक इंडेक्स आपको मिलेगा, इंडेक्स का आप स्क्रीनशॉट करके रख लेना ताकि आपको पता चलता रहे कि अगला टॉपिक क्या है, अगला टॉपिक क्या हो सकता है उसमें से कुछ टॉपिक आपने पढ़ा हो तो जिसको आपको स्किप करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले बता दूं कि अगर आपको हिस्ट्री एंड कल्चर की क्लासेस लेनी है तो आप अनअकैडमी पर Abhishek Srivastava सर की क्लासेस ले सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उसके अलावा टेलीग्राम चैनल पे जब पीडीएफ आपको मिलेगा तो वहाँ पर भी उसका लिंक मिल जाएगा। आप टी टी वन जीरो जीरो करके एक कूपन कोड है यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट अनअकैडमी पर कोर्सेज खरीदते समय मिल सके। ओके, चलिए ट्रेंड एनालिसिस हमने कर लिया था, कुछ एक क्वेश्चंस भी हमने देखा था, ये वाली लास्ट वाली क्लास में वीडियो थी, आप उसको देख लीजिए। पढ़ने से पहले हमेशा सिलेबस याद करके रखिए। किसी भी सब्जेक्ट को आप पढ़ रहे हैं तो उसका सिलेबस हमेशा याद करके रखिए। आपके स्क्रीन के सामने है सिलेबस, आप इसका स्क्रीनशॉट करके रख सकते हैं। ओके, सबसे पहले तो आप ये इंडेक्स देख लीजिए जो हम पढ़ने वाले हैं। मैंने चार पिलर में पूरा Environment बांटा हुआ है। चार पिलर में जो पहला पिलर है Environment Ecology वाला है, दूसरा बायोडाइवर्सिटी वाला पिलर है, third pollution, climate change, biodiversity, sustainable development से रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट ट्रिटी और एग्रीमेंट्स हैं वो सब हम कवर करने वाले हैं इस वाले पूरे series में। ओके, और जो चौथा पिलर है एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितने Prelims और मेंस ओरिएंटेड टॉपिक्स हैं, देखो मेरा इस पूरा video series में मैं आपको पीटी और मेंस दोनों ओरिएंटेड चीज़ें प्रोवाइड करने वाला हूँ। आपको मेंस के भी क्वेश्चंस मिलेंगे, आपको Prelims के भी क्वेश्चंस मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और कुछ नए क्वेश्चंस। ठीक है, ये बात हमेशा ख्याल रखना कि हम पीटी सिर्फ पीटी या सिर्फ मेंस ओरिएंटेड नहीं पढ़ रहे हैं, हम Prelims और मेंस दोनों ओरिएंटेड चीज़ें पढ़ रहे हैं। एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट Prelims और मेंस से रिलेटेड टॉपिक होंगे हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। अब देखिए बहुत सारे टॉपिक हैं, उसका सब टॉपिक्स हैं। देखो यहाँ पे टॉपिक वन टू थ्री फोर फाइव, पांच टॉपिक हैं इसमें जो पढ़ने वाले हैं। ठीक है, अब पांच टॉपिक के अंदर सब टॉपिक्स हैं, तो मैं अब हर का सब टॉपिक बताना का कोई मकसद नहीं है यहाँ पे। जब जो टॉपिक स्टार्ट कर रहे होंगे उसके अंदर जो सब टॉपिक्स हैं जिसको हम पढ़ने वाले हैं वो मैं आपको उसी समय बता दिया। जैसे कि आज, आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है, तो पहला topic environment, habitat and ecosystem. तो इसमें क्या क्या सब टॉपिक्स होंगे जो हम समझेंगे। सबसे पहली बात तो इस वाले में कि हम सबसे पहले तो डेफिनेशन समझेंगे, Environment क्या चीज़ होता है, ठीक है, फिर Habitat क्या चीज़ होता है, निके क्या चीज़ होता है, वो सब चीज़ें समझेंगे। उसके बाद हम समझेंगे कि डिफरेंस क्या है Habitat एंड Environment में। फिर Ecosystem पे आ जाएंगे, फिर Ecosystem क्या चीज़ होता है, उसका क्लासिफिकेशन, कितने टाइप का Ecosystem होता है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। ओके, फिर डिफरेंस समझेंगे किसमें, ecology, environment, habitat and ecosystem में क्या डिफरेंस है, वो समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद कंपोनेंट ऑफ Ecosystem, Ecosystem के जो कितने घटक हैं वो समझने की कोशिश करेंगे, अबायोटिक, बायोटिक, ठीक है, वो समझने की कोशिश करेंगे। फिर इफेक्ट ऑफ अबायोटिक जो कंपोनेंट हैं, जो टेरेस्ट्रियल प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं, प्लांट्स वगैरह, उस पर क्या प्रभाव है अबायोटिक कंटेंट का, वो समझने की कोशिश। तो ये टोटल छह चीज़ें समझने की कोशिश करेंगे। ये छह सब टॉपिक्स हैं इस एक टॉपिक के अंदर। ये पूरी चीज़ समझने वाले हैं इस पूरे video series में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। मैंने आपसे पहले भी कहा है कि जो चीज़ समझ में ना आए कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा, कि कमेंट सेक्शन भरने का काम आपका है। चलिए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो टॉपिक है, हम लोग डेफिनेशन समझने वाले हैं, Environment क्या चीज़ होती है। पर्यावरण मतलब चारों तरफ का जो आवरण है, परिधन आवरण बराबर पर्यावरण, यानी कि चारों तरफ का जो हमारे आवरण है, हम हमेशा किसी ना किसी Environment में रहते हैं। घर के Environment में रहे, लाइब्रेरी के Environment में रहे, हॉस्पिटल के Environment, समुद्र के Environment, किसी ना किसी Environment में रहे। तो हमारे तरफ, हमारे चारों तरफ जो आवरण है जिससे हम घिरे हुए हैं, उसी को बोल देते हैं पर्यावरण। ये तो बहुत लेमैन टर्म में हो। हम इसको बहुत तोड़ के समझेंगे और समझेंगे क्या चीज़ हमारे इस Environment, हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो Environment है, उस Environment वाले डेफिनेशन में क्या चीज़ें नहीं आएंगी। बहुत बहुत अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा। कई बार हमारे थोड़ी सी समझ में कमी होने के कारण से हम कुछ चीज़ें गलत कर देते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात, ये इन्वायरॉन एक फ्रेंच वर्ड है, इन्वायरॉन। इन्वायरॉन शब्द से Environment डिराइव हुआ और ये एक फ्रेंच वर्ड है जिसका मतलब होता है अराउंड। एनवायरन का मतलब होता है अराउंड, मतलब चारों ओर, मतलब जो चारों ओर से हो उसको बोल देते हैं क्या, ओके। इस शब्द को पहली बार थॉमस कार्लाइल, थॉमस कार्लाइल ने पहली बार इस शब्द का प्रतिपादन किया था, यूज किया था 1828। ओके, अगर मैं मेरी बोलने की स्पीड स्लो है तो आप video में स्पीड फास्ट करने का ऑप्शन होता है, उसको आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले एक डेफिनेशन देखते हैं जो विकिपीडिया पे था। विकिपीडिया एक डेफिनेशन है जिसको समझने की कोशिश करते हैं। इसमें कहा गया है कि नेचुरल Environment या नेचुरल वर्ल्ड वो होता है जिसमें लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं Environment या नेचुरल Environment. हम इसी नेचुरल Environment की बात करें, हम किसी आर्टिफिशियल Environment की बात नहीं करें, ठीक है। वर्चुअल रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी जो अभी आप देख रहे हैं, मेटा, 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 मेटा क्या चीज़ है? मेटा कह रहा है कि हम एक वर्चुअल रियलिटी बनाएंगे, वर्चुअल वीआर का कह रहा है। तो वर्चुअल रियलिटी एक प्रकार की आर्टिफिशियल Environment, वो भी एक Environment है लेकिन वो एक आर्टिफिशियल Environment. तो क्या ये आर्टिफिशियल Environment हमारे इस Environment के डेफिनेशन में काम आएगा? बिल्कुल नहीं, क्योंकि विकिपीडिया के इस डेफिनेशन के हिसाब से वो साफ-साफ कहते हैं आर्टिफिशियल चीज़ें नेचुरल Environment के तहत नहीं आएंगी। मैं आपको ये इमेज आप हमेशा याद रखिएगा, इसलिए मैंने ये इमेज लगाई है ताकि आपको हमेशा याद रहे कि जो आर्टिफिशियल चीज़ें हैं वो हमारे नेचुरल Environment के डेफिनेशन में काउंट नहीं होंगी। जैसे कि जेठालाल इस Environment के डेफिनेशन में काउंट होगा, क्या ये लिविंग थिंग है या नॉन लिविंग थिंग है? यस ऑफ कोर्स, ये क्या है? ये एक लिविंग थिंग है, इसमें जान है, जीवित है, तो ये लिविंग थिंग है। लेकिन क्या ये इसका ये जो फोन है ये लिविंग थिंग है? नहीं, ये नॉन लिविंग थिंग है। लेकिन डेफिनेशन में तो लॉन्ग नॉन लिविंग थिंग भी लिखा हुआ है। लेकिन उसी डेफिनेशन में थोड़ा आगे पढ़ेंगे तो आपको लिखा मिलेगा कि अकरिंग नेचुरली, तो क्या ये फोन नेचुरली उत्पन्न हो रहा है? जी नहीं, फोन नेचुरली उत्पन्न नहीं हो रहा है। तो सिंपल सी बात है कि जो चीज़ें आर्टिफिशियल उत्पन्न हुई उनको Environment के डेफिनेशन के तहत काउंट नहीं करेंगे। तो इस इमेज को अगर देखें तो फोन आर्टिफि-, नॉन लिविंग है, लेकिन ये जो है Environment के डेफिनेशन में काउंट नहीं होगा। वर्चुअल रियलिटी Environment के डेफिनेशन में काउंट नहीं होगा। क्या काउंट होगा? क्या सॉइल, सॉइल मिट्टी जो कि एक नॉन लिविंग थिंग है, क्या काउंट होगी? यस ऑफ कोर्स, मिट्टी नॉन लिविंग थिंग है बट काउंट होगी। क्यों? क्योंकि वो नेचुरली अकरिंग है, नेचुरली अकर होता है, मतलब नेचुरली उत्पन्न होता है, इसलिए मिट्टी सॉइल काउंट होगा। समझ गए मेरी बात? आई होप कि इतनी बात समझ में आई होगी। ना समझ में आए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो मैंने बता दिया थॉमस कार्लाइल महोदय ने इसको पहली बार प्रतिपादित किया था। ओके, और अच्छे तरीके से यहाँ पे बता, बताया गया है Environment क्या होता है। एक और डेफिनेशन देखने, नेचुरल कंपाउंड, यहाँ पे साफ साफ दिया हुआ है। इस शब्द को आप यहाँ मिस कर जाते हैं लोग। कंपोनेंट होते हैं या कंपाउंड होते हैं, जो भी जो नेचुरल कंपोनेंट है जिस विथ बायोटिक लिविंग या abiotic factors, natural components in which, जिसमें बायोटिक या अबायोटिक फैक्टर्स इंटरैक्ट करते हैं आपस में और एक दूसरे से, ठीक है, आपस में और एक दूसरे से जो इंटरैक्ट करते हैं बायोटिक या अबायोटिक फैक्टर, उनको बोलते हैं Environment. ऐसे प्राकृतिक घटक जिसमें जैविक या अजैविक कारक आपस में एक दूसरे के साथ परस्पर सहभागिता करते हैं, उसको क्या बोलते हैं? Environment. तो बायोटिक प्लस अबायोटिक वो क्या करेंगे? इंटरैक्ट करेंगे और क्या बनाएंगे? एक Environment फॉर्म करेंगे, Environment बन गया, ठीक है। मैं, हवा, पानी, पहाड़, पर्वत, समुद्र, ये सब मिलके क्या किए? मैं एक लिविंग थिंग हूँ, पर्वत, हवा नॉन लिविंग थिंग है, तो इन्होंने, हम तीनों लोगों ने मिलके क्या किया? एक Environment फॉर्म कर दिया। ज़रूरी नहीं है कि हर Environment, एक और बहुत, बहुत कॉमन बात ध्यान रखना, ये ज़रूरी नहीं है कि हर Environment में लिविंग थिंग हो, ये ज़रूरी नहीं है कि हर Environment में लिविंग थिंग हो, मतलब कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई Environment फॉर्म हुआ और वहाँ पे जीव जीवित रहना ज़रूरी है। बहुत सारे ऐसे लोकेशन हैं जहाँ पे Environment है, लेकिन क्या चांद पे Environment नहीं है? चांद पे भी है, क्या वहाँ पे जीवित चीज़ें हैं? नहीं है। वॉल्केनो का माउथ, अब कोई कह देगा कि बैक्टीरिया वायरस होता है यार वहाँ पे, नगड़ है, वो उसको जीवित नहीं मानते हैं, ठीक है। बैक्टीरियाज होते हैं वहाँ पे, एक वायरस बैक्टीरिया होते हैं जो ज्वालामुखी के टेम्परेचर पे भी जिंदा रह सकते हैं, लेकिन नॉर्मल कंडीशन, बहुत ऐसा कुछ हाइपोथेटिकल कंडीशन एज्यूम नहीं करते। नॉर्मल कंडीशन में क्या वहाँ जान रहती है? कोई जिंदा रह सकता है? नहीं रह सकता। तो वॉल्केनो, बट लेकिन वॉल्केनो भी एक प्रकार का Environment है। तो ये बात दिमाग में बैठा लीजिए कि अगर कोई Environment है तो ये ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे लिविंग थिंग हो ही ना, हो या हो ना, हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता। आगे हम लोग अभी स्लाइड्स में आएंगे वो चीज़ें आपको पता चल जाएगी, ठीक है। तो बायोटिक अबायोटिक इंटरेक्ट करेंगे और इसमें एक शब्द और जोड़ दीजिए, नेचुरल कंपाउंड या नेचुरल, यहाँ पे नेचुरल, आर्टिफिशियल चीज़ें अलाउड नहीं हैं। आर्टिफिशियली चीज़ें जो आर्टिफिशियल बनाई गई हैं वो क्या है? प्रोहिबिटेड है, समझ गए। और ये बायोटिक और अबायोटिक क्या होता है? बायोटिक या अबायोटिक अभी आगे समझ में आएगा। बायोटिक मतलब लिविंग, अभी समझ, अभी के लिए समझ लो, जिसमें जान हो बायोटिक, जिसमें जान ना हो वो अबायोटिक, ठीक है। और ये बायोटिक अबायोटिक फैक्टर क्या करेंगे? शेप देंगे किसको? Habitat को। ये बायोटिक अबायोटिक फैक्टर मिलेंगे और इंटरैक्ट करके क्या बनाएंगे? Habitat बनाएंगे। क्या बनाएंगे? Ecosystem बनाएंगे। किसका? जो जीव रह रहा है।
जो ऑर्गेनिज्म रह रहा है उस ऑर्गेनिज्म के का एक ecosystem, एक पारिस्थितिकी तंत्र बनाएंगे और एक पर्यावास बनाएंगे, एक habitat बनाएंगे। क्या चीज़ होता है? दोनों शब्द हैं, बहुत क्रिस्टल क्लियर समझने वाले हैं। Habitat का क्या मतलब है भाई, ecosystem का क्या मतलब है, ये क्या चीज़ बन रहा है इंटरेक्शन से, उस इंटरेक्शन को समझाने की कोशिश करने जा रहा हूं मैं आपको। ठीक, तो आप समझिए habitat क्या होता है, ecosystem क्या चीज़ होता है। अगला स्लाइड इसी को समझने की कोशिश करेंगे। आई होप कितनी बातें क्लियर हो गई होंगी, तो आप फटाफट कमेंट सेक्शन में बता दीजिए ये बातें क्लियर हो गई। हाँ, ये वीडियो ये वीडियो जो है लाइव में भेज देता हूँ, प्रीमियर होता है इसका, तो जब आप प्रीमियर चल रहा होता है उस वक्त आप देखने की कोशिश कीजिए, उस वक्त मैं भी लाइव रहता हूँ, जो भी क्वेरी होगी आपकी मैं वो आपको इंस्टेंट जवाब दे दिया करूँगा तुरंत। ठीक है, चलो अब हमारा अगला शब्द है habitat. भाई क्या चीज़ होती है, बताओ ज़रा habitat क्या चीज़ है। आपने कह दिया कि बायोटिक अबायोटिक फैक्टर मिले, सहभागिता करी, आपस में इंटरेक्ट किए, बातचीत किए, मिल बैठे दो यार, तो अब इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने मिल बैठे बैठे तो कहा लाओ लाओ घर बना देते हैं, habitat बनाते हैं, एक सिस्टम बना देते हैं, सब कर दिया, बना दिया ecosystem. क्या चीज़ होता है समझने की कोशिश कर। चलिए, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि आपको पूरा environment कौन सिखाएंगे, जेठालाल गड़ा। आई होप कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा आप सभी लोगों ने देखा होगा, इसलिए मैंने ऐसा कैरेक्टर चुना है ताकि चीज़ें आपको याद रहें, लॉन्ग टर्म मेमोरी में चली जाए, इसलिए हम ऐसे कैरेक्टर को चुनते हैं जो आपको याद रखने में मदद करे। सबसे पहले समझते हैं कि habitat क्या होता है। देखो इस पूरे चेन को समझने की कोशिश करो कि देखो ये सनलाइट क्या है, सनलाइट एक प्रकार का एक अबायोटिक फैक्टर है। देख लो एक बारी अबायोटिक बायोटिक का एक बारी ये देख लो। देखो ये अबायोटिक फैक्टर है, यहाँ पे याद करने के लिए अबायोटिक फैक्टर में air, salinity, soil, light, sunlight जिसकी मैं बात कर रहा था, टेम्परेचर, वाटर, मिनरल, उसके अलावा ह्यूमिडिटी, ये सब अबायोटिक फैक्टर्स में आते हैं। और जो बायोटिक फैक्टर्स हैं फंगस, प्लांट्स, प्रोटिस्टा, एनिमल, ठीक है, आर्किया, बैक्टीरिया, तो ये सब जो है ये सब आपके बायोटिक फैक्टर्स में आते हैं। तो ये स्लाइड आप याद रखना, आगे काम आएगा, आगे मैं और अच्छे तरीके से सिखाऊंगा। अभी फिलहाल के लिए हम समझने की कोशिश करते हैं कि habitat क्या होता है। देखो मैंने बताया कि सन सन जो कि क्या है, एक सनलाइट क्या है, एक अबायोटिक फैक्टर है, ठीक है। सन से क्या मिलता है, लाइट, और लाइट से क्या होता है, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है। कैसे होता है आगे समझेंगे, फोटोसिंथेसिस कैसे काम करता है ये मैं समझाऊंगा आगे। फोटोसिंथेसिस, केमोसिंथेसिस क्या होता है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, किसमें सल्फर निकलता है, किसमें जो है ऑक्सीजन ज़्यादा रिलीज होता है, वो सब चीज़ें हम समझने की कोशिश करें। तो देखो सनलाइट यहाँ से निकला, सनलाइट निकला तो ये प्लांट तक पहुंचा, प्लांट ने फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से क्या किया, अपना फूड बनाया। इसमें जो फ्रूट, जब ये खुद जिंदा हो गया, प्लांट बन गया, तो इसने क्या उत्पन्न किया, इसमें फ्रूट्स उत्पन्न किया।
ठीक है। फ्रूट्स को किसने खाया? फ्रूट्स को जेठालाल ने खाया। जेठालाल एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। मैं बता रहा हूँ कैसे एक दूसरे से जुड़े हैं, कैसे ये अबायोटिक फैक्टर जो मैं यहाँ पे बताया ना डेफिनेशन, कैसे ये बायोटिक फैक्टर अबायोटिक फैक्टर से जुड़ा हुआ है। ये अबायोटिक फैक्टर, ये abiotic factor plant biotic factor, ठीक है। देखिए प्लांट क्या है, बायोटिक फैक्टर है। ये ये अबायोटिक फैक्टर, ये प्लांट है बायोटिक फैक्टर, तो ये अबायोटिक फैक्टर बायोटिक फैक्टर से जुड़ा हुआ है। अब ये बायोटिक फैक्टर जो है इसने क्या किया, फ्रूट्स उत्पन्न किया, फ्रूट को खाया जेठालाल जो कि एक बायोटिक फैक्टर है, इसका जीवन पानी चल रहा है, इंटरेक्शन कर रहा है, एक दूसरे पर डिपेंड हो रहे हैं, ठीक है। पेड़ ना होता तो इसको फूल खाना नहीं मिलता, मुश्किल हो जाती। अरे भाई कोई फिर किसी के दिमाग में चलेगा, अरे सर बता रहे हो तो हम खाना नहीं खा लें, हमारे पास का आ, मांस खा लेंगे, ठीक है, पशुएं हैं उन पशु हैं उनको खा लेंगे, उनसे हमारा जरूरी थोड़ी ना है कि हम जो है दाल चावल खा के ही काम चलाएं, ठीक है। अरे तो भाई पशु भी तो कुछ खाएंगे, क्या खाएंगे? गाय क्या खाएगी? घास खाएगी। बकरी क्या खाएगी? घास खाएगी। घास कहाँ से बनेगा? फोटोसिंथेसिस होगा तभी तो बनेगा। समझ रहे हो मेरी बात? ये बात आपको समझनी पड़ेगी कि हर चीज़ बायोटिक अबायोटिक जुड़े हुए हैं। तो ये फ्रूट्स इनने खाया, इनका शरीर बना, उसके साथ साथ इस पेड़ से क्या निकल रहा है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन इनके लिए इतनी ज़रूरी है कि बिना ऑक्सीजन के मर जाएंगे जेठालाल भाई साहब। तो जेठालाल की सर्वाइबिलिटी के लिए ये प्लांट्स का होना ज़रूरी है। प्लांट्स ने क्या दिया? फ्रूट्स दिया, इसलिए हम खा के एनर्जी मिल रही है। ऑक्सीजन हमारा लाइफ जो है चल रहा है, और बिना ऑक्सीजन के लाइफ संभव नहीं है अर्थ पे, ये हमको यहाँ से मिला। तो ये अबायोटिक फैक्टर की मदद से ये बायोटिक फैक्टर बना, और बायोटिक फैक्टर एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं और एक चेन बनाते चले जा रहे हैं। अब जेठालाल मरेंगे तो ये क्या होगा? ये खाद बन जाएंगे, फर्टिलाइजर बन जाएंगे, ठीक है। और ये फर्टिलाइजर किसको मिलेगा? प्लांट्स को मिलेगा। प्लांट फिर से नए प्लांट्स ग्रो होंगे। तो ये बायोटिक फैक्टर अगले बायोटिक फैक्टर में जुड़ा हुआ है, और इसके बॉडी में जो कार्बन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है, सल्फर है, ये सब क्या होगा? डिकम्पोजिशन का प्रोसेस होगा। डिकम्पोजिशन प्रोसेस से एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाएंगे। तो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं। देखिए कितना सुंदर बनाया हुआ है, नेचुरल चीजें कितनी शानदार है, कितने तरीके से, कितनी व्यवस्थित है। एक दूसरा तीसरा सब इंडिपेंडेंट है, एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, कोई सेपरेट जिंदा ही नहीं रह सकता। एक गया तो सब गया, ठीक। ये बात समझनी जरूरी है। तो आप सोच समझिए। अब ये बात तो मैंने समझा दी कि हाँ एक दूसरे पे कैसे डिपेंड करते हैं और ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। ये बायोटिक फैक्टर आप देखिए, सन से क्या मिलता है? कैल्शियम मिलता है, ठीक है, विटामिन डी मिलता है। विटामिन डी मिलेगा सन से सीधा, विटामिन डी इनको फायदा करेगा नहीं फायदा करेगा? सन से ये बायोटिक फैक्टर, ये अबायोटिक फैक्टर इस बायोटिक फैक्टर से भी जुड़ा हुआ है, ठीक है। कहने का मतलब ऐसा नहीं कि एक दूसरे जुड़ा रहा है तो तीसरे से नहीं जुड़ सकता है, हो सकता है वो तीसरे से भी जुड़े, चौथे से भी जुड़े और पहले से भी जुड़ रहा हो। अब आते हैं लौट के अपना डेफिनेशन, habitat एंड ecosystem क्या चीज़ होता है, क्या वाला है ये habitat एंड ecosystem. देखिए habitat क्या चीज़ होता है। Habitat होता है जैसे ये जेठालाल जो है ना, ये जेठालाल जेठालाल का कोई घर होगा ना? जेठालाल, अगर आपने तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखा है तो आपको पता होगा कि जेठालाल का एक घर है। जेठालाल का घर है कहाँ पे? गोकुलधाम सोसाइटी। तो जेठालाल का जो एड्रेस है, जेठालाल का घर कहाँ पे? गोकुलधाम सोसाइटी में। तो जेठालाल का जो एड्रेस है कहाँ है? अगर आपसे पूछा गया भाई जेठालाल आपके यहाँ कुछ पार्सल डिलीवर करनी है, जेठालाल कहेंगे हमारे घर पे डिलीवर करो। एड्रेस, हमारा एड्रेस क्या है? गोकुलधाम सोसाइटी। तो जैसे जेठालाल के लिए गोकुलधाम उनका एड्रेस है, वैसे किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो एड्रेस होता है उसको बोल देते हैं। तो जेठालाल का Habitat क्या है? जेठालाल का Habitat है उनका गोकुलधाम सोसाइटी, ठीक है। गोकुलधाम सोसाइटी उनका एड्रेस है। यहाँ भाई अगर कोई चीज़ डिलीवर करनी है तो आप उनके Habitat पे डिलीवर कीजिए। तो किसी ऑर्गेनिज्म का जो एड्रेस होता है, जहाँ पे वो मिलता है, जहाँ पाया जाता है, उसको क्या बोल देते हैं? Habitat. सुंदर बात समझ में आई ना। दूसरी बात आती है ecosystem. क्या चीज़ होती है भाई ecosystem? Ecosystem जैसे जेठालाल रहते तो अपने घर में हैं, लेकिन काम करने के लिए कहाँ जाते होंगे? काम करने के लिए जाएंगे कहाँ पे? गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स, अपनी शॉप पे। जिस प्रकार जेठालाल अपनी गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स पे जाते हैं काम करने के लिए, उसी प्रकार किसी ऑर्गेनिज्म का जो फंक्शनल क्या करते हैं आज जेठालाल जाके अपना डे टू डे का क्या करते हैं? फंक्शन करते हैं। तो फंक्शनल यूनिट ऑफ ऑर्गेनिज्म, जहाँ पे एक जो ऑर्गेनिज्म होती है, जो फंक्शनल यूनिट होता है, जहाँ पे एक ऑर्गेनिज्म एक एक ऑर्गेनिज्म जाके परफॉर्म करता है, अपना पूरा फंक्शन करता है, चीज़ें एक दूसरे से इंटरेक्ट करता है, वो होता है उसका ecosystem. Ecosystem बड़ा हो सकता है, एक ecosystem में कई सारे Habitat हो सकते हैं, हाँ हो सकते हैं। और छोटी छोटी बात है ध्यान रखना कि एक ecosystem में कई सारे Habitat हो सकते हैं, ठीक है। हो सकता है कल जेठालाल उठ के गोकुल धाम के किसी पर्टिकुलर जगह पे अपना जो है दुकान खोल लें, तो वो क्या हो जाएगा, उनका फंक्शनल यूनिट हो जाएगा, जहाँ पे जाके अपना डे टू डे का काम परफॉर्म करते हैं। तो जो फंक्शनल यूनिट ऑफ नेचर है, जहाँ पे ऑर्गेनिज्म अपना फंक्शन परफॉर्म करते हैं, अपना कार्यक्रम करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे से, वो होता है ecosystem. और जहाँ पे वो रहते हैं, जो उनका एड्रेस है, उसको बोल देते हैं हम Habitat. आई होप कि इतनी बात समझ में आई होगी। अगर ना समझ में आया है कमेंट सेक्शन में बताइए। एक बात, दूसरी बात, धैर्य रखिए, अभी आगे और स्लाइड्स आएंगी, ये चीज़ें और क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। ये Environment का एक और डेफिनेशन आपके सामने उपस्थित है। Environment बायोलॉजिकल सेंस में अगर हम लोग देखें तो Environment जो है वो कॉन्स्टिट्यूट करता है फिजिकल, ठीक है, फिजिकल जिसमें क्या आएगा, न्यूट्रिएंट्स आएगा, वाटर आएगा, एयर आएगा। तो फिजिकल एंड बायोलॉजिकल जिसमें बायोमोलिक्यूल्स, ऑर्गेनिजम्स, ये सब आएंगे, ठीक है, बायोलॉजिकल फैक्टर्स जितने हैं। उसके अलावा chemical factors, chemical interaction, biological interaction, physical interaction और केमिकल इंटरेक्शन, जिसमें क्या आता है, केमिकल में क्या, कार्बन साइकिल, नाइट्रोजन साइकिल, ये सब केमिकल साइकिल्स में आते हैं।
तो ये जो केमिकल्स, ये जो साइकिल्स हैं या जो फैक्टर्स हैं, इनके कारण से जो ऑर्गेनिज्म पे प्रभाव पड़ता है या ऑर्गेनिज्म पे जो, जैसे सपोज करो कि कहीं पे कहीं पे ऐसा फिजिकल Environment है जहाँ पर आपको ज़्यादा टेम्परेचर सहना पड़ता है, टेम्परेचर जहाँ का ज़्यादा है तो वहाँ के लोग कैसे होंगे, थोड़े से उनका कलर होगा डल होगा, ठीक है, थोड़ा हल्के कम हाइट के होंगे। तो अब ये देखो, बात यह है कि physical factor, biological factor, chemical factor जो अफेक्ट करते हैं ऑर्गेनिजम्स को, उन ऑर्गेनिज्म के कारण से जो एक Environment बनता है, जो एक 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 परिस्थिति, एक कंडीशन उत्पन्न होती है, उसको बोल देते हैं Environment. जो एक माहौल बनता है, जो एक शेपिंग होती है, उसी को बोल देते हैं Environment. इन सभी फैक्टर के एक बार फिर से लेमैन टर्म में समझने की कोशिश करते हैं कि इन सभी factor, biological, physical and chemical factors के कारण जो ऑर्गेनिज्म पर प्रभाव पड़ता है या जो ऑर्गेनिज्म पर अफेक्ट पड़ता है, उसके कारण से जो एक कंडीशन उत्पन्न होती है, जो एक शेपिंग होती है, उसी को बोल देते हैं एक Environment. ठीक है, तो इंटरेक्शन इन तीनों में है और इस इंटरेक्शन को बहुत डिटेल से समझने वाले हैं हम पूरे video series में। बायोमोलिक्यूल से कैसे इंटरेक्शन होता है, साइकिल्स कैसे काम करती है, कार्बन साइकिल कैसे, नाइट्रोजन साइकिल कैसे काम करता है, वो सब चीज़ें हम लोग डिटेल से समझने वाले हैं हम पूरे video series में। ओके, तो फिलहाल हम लोग यहीं पर रुकते हैं। अब आगे हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में जब बढ़ेंगे अगले नेक्स्ट video में, ये सब चीज़ें मुझे बताते रहिए कमेंट सेक्शन में, ताकि मुझे एक आइडिया लगे कि आपको किस चीज़ की डिमांड है और मैं अपनी चीज़ों में कैसे इंप्रूव करूँ। Thank you so much for watching.